जब समुद्र में कोई जहाज लगातार चलते रहता है तो उसमें नमक की एक ऐसी मोटी परत जम जाती है, जिसे एक हथौड़े की मदद से तोड़ा जाता है। क्योंकि जब ये जहाज समुद्र में लगातार चलता है तो पानी की सतह से जल में मौजूद नमक यानी सोडियम क्लोराइड की अधिकता के कारण जल वाष्पित हो जाता है। जब ये वाष्प पानी में मिलता है तो ये ठंडा होकर एक परत बन जाता है और इसी वजह से शिप की सतह पर नमक की मोटी परत जम जाती है। इसको समुद्री जल की नमक परत भी कहा जाता है। और ऐसी ही साइंस से जुड़ी बातें जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहे।